Good morning student. I am Tamanna from CSE department in Satyam Polytechnic College at Nakodar. आपका सब्जेक्ट है data structure of semester fourth. ठीक है, हमने उस दिन डिस्कस किया था, हमने लिंक लिस्ट में ट्रावर्सिंग कैसे करेंगे, ठीक है, और इंसर्शन कैसे करेंगे। ठीक है, आज हम डिस्कस करेंगे हम लिंक लिस्ट में कोई भी आइटम को कैसे सर्च करते हैं, कैसे उस आइटम को हम डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, Searching में क्या है, हमारे पास एक लिस्ट है नंबर ऑफ आइटम्स की। ठीक है, सेट ऑफ आइटम्स की हमारे पास लिस्ट है, हम एक आइटम को इजीली सर्च कर सकते हैं। ठीक है, सर्च करने के लिए भी एक एल्गोरिथम बनाया है। सबसे पहले आप क्या लिखोगे, सर्च। लिंक मैंने प-, बताया था, लिंक लिस्ट में आपके पास दो फील्ड होते हैं। फर्स्ट पार्ट में आपको इंफॉर्मेशन पार्ट होगा, सेकंड पार्ट में आपके लिए क्या होगा, एड्रेस होगा। ठीक है, नेक्स्ट है स्टार्ट। स्टार्ट क्या है, आपका जो फर्स्ट एलिमेंट है उसका जो एड्रेस है वो किसमें होगा, स्टार्ट फंक्शन में। थर्ड वन is item जो आपने सर्च करनी है, लोकेशन, किस लोकेशन पर वो आइटम आपके पास है। ठीक है, आपको थोड़ी डिफिकल्टी है, अ, अगर आपको डिफिकल्टी है कोई भी एल्गोरिथम में, ठीक है, तो आप एक बार डिस्कस करना। ठीक है, इसके लिए आपके पास, अ, आपको याद करना पड़ेगा कौन-कौन सा, अ, एल्गोरिथम क्या करता है, कब यूज़ होगा। ठीक है, उसके लिए आप एग्जाम्पल देखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट हम इसकी एग्जाम्पल हर एक जैसे लिंक लिस्ट के हमने चार ऑपरेशन करने थे, हमने कर लिए। ठीक है, नेक्स्ट जो है मैं आपके लिए इनके लिए एग्जाम्पल दूंगी। ठीक है, इसको कैसे सॉल्व करना है, जो एल्गोरिथम है ये आपको एज it is ही याद ही करने पड़ेंगे। ठीक है क्लास, सबसे पहले आप पॉइंटर यूज करोगे। अगर आप लिंक लिस्ट यूज कर रहे हो तो आपने पॉइंटर यूज करना है नेक्स्ट एलिमेंट को एग्जीक्यूट करवाने के लिए। हम पॉइंटर किस चीज को पहले हम पॉइंटर पॉइंट करेगा, स्टार्ट बटन के लिए। हमने थर्ड स्टेप को रिपीट करना है जब तक पॉइंटर जो है हमारा नल नहीं हो जाता। नल मैंने दिखाया था लिंक लिस्ट में, जब लास्ट एलिमेंट के बाद एड्रेस में एक्स लिखा होगा तो वो क्या करेगा, pointer is equal to null हो जाएगा। ठीक है, अब थर्ड स्टेप क्या कह रहा है, जब आपकी आइटम पॉइंट जो इंफॉर्मेशन पार्ट में आप पॉइंटर पॉइंट करेगा, ठीक है, उसमें क्या है, अगर आपकी लोकेशन पॉइंटर पर है, ठीक है, पॉइंटर जिस पॉइंट को पॉइंट कर रहा है वो आइटम आपकी है तो आप इजीली फाइंड कर दोगे। अगर आपकी आइटम जो है इंफॉर्मेशन पॉइंटर में नहीं स्टोर है तो फिर, फिर क्या करोगे, जो पॉइंटर है वो फिर किसे लिंक करेगा, दूसरे पॉइंटर को, ठीक है। जैसे सबसे पहले आप स्टार्ट में पहला एड्रेस आपने स्टोर कर दिया, ठीक है, उसमें क्या है, पॉइंटर इंफॉर्मेशन पार्ट को पहले पॉइंट करेगा, उसके बाद ही लिंक पॉइंटर पर जाएगा। अगर आपका जो पॉइंटर है इंफॉर्मेशन पार्ट को पॉइंट करा है तो वो आपकी लोकेशन को बता दिया जाएगा। उसके बाद आपका प्रोग्राम जो है इजीली ओवर हो जाएगा, आपने आइटम जो है सर्च कर लिया। अगर वो इंफॉर्मेशन पर आइटम जो है आपकी नहीं पड़ी तो आप क्या करोगे, उसके लिंक से दूसरे पॉइंटर को पॉइंट करोगे, ठीक है। एल्स पार्ट ये चलेगा। उसके बाद जब आपकी लोकेशन जो है नल तक पहुंच गई तो आप ऑटोमेटिकली जो ऑपरेशन है वो आप एग्जिट कर दोगे। ये था Searching के लिए। नेक्स्ट है Deletion के लिए लिंक लिस्ट, ठीक है। आप लिंक लिस्ट में आइटम को फर्स्ट एलिमेंट पर भी डिलीट कर सकते हो, किसी और लोकेशन पर भी डिलीट कर सकते हो। जैसे स्पेसिफिक आप बोलते हो थर्ड वाला मैंने आइटम डिलीट करना है, मैंने सेकंड वाला आइटम डिलीट करना है, ठीक है, वो है स्पेसिफिक नोड पर। आप लास्ट पर भी किसी भी एलिमेंट को डिलीट कर सकते हो। मैंने इसके लिए आपको डिलीट के लिए एक एग्जांपल समझाई है। जैसे मैंने एक स्टार्ट लिया है और मैंने क्या किया है, पांच आपके लिए लिंक लिस्ट ली है, वन टू थ्री फोर फाइव। सबसे पहले स्टार्ट जो फर्स्ट है उसका जो एड्रेस है वो कहाँ पड़ा है आपके लिए, लिंक कहाँ पड़ा है, स्टार्ट में। फिर नोड है, node N and node B, ठीक है, तीन हमारे पास लिंक लिस्ट है। अवेल क्यों हमने यूज किया है, सपोज मैंने नोड एन को डिलीट करना है, ठीक है, जिस एलिमेंट को आप डिलीट करोगे वो अवेल लिंक लिस्ट में स्टोर होगी। मैंने अवेल बनाई है, ये क्या है, एम्प्टी लिंक लिस्ट है, जिसमें क्या है, जो आइटम डिलीट हो गया, अवेल का मतलब खाली, खाली कंटेनर में रहेगी। जैसे मेरे पास तीन कंटेनर है, वन टू और थ्री, ठीक है, मैंने फर्स्ट कंटेनर में टू मिलीलीटर पानी लिया है, सेकंड कंटेनर में फाइव मिलीलीटर पानी लिया है, और मैं चाहती हूँ मुझे थर्ड कंटेनर में क्या चाहिए, थ्री लीटर पानी चाहिए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगी, जो टू लीटर पानी है उसे मैं एक कंटेनर में डाल दूंगी और जो पाँच लीटर वाला है उसको दूसरे में, ठीक है, फर्स्ट वाले में, ठीक है, उसका जो एक लीटर पानी बचेगा वो उसमें, जो इजीली हमें कन्वर्ट, अवेल का मतलब ये है, ठीक है। ऐसे ही खाली कंटेनर है, उसमें आपने डिलीट नोड को डिलीट कर दिया, वो अवेल लिंक लिस्ट बन जाएगी, ठीक है। उसके बाद आप नोड ए जो पॉइंटर पॉइंट करा है वो सीधा किसको पॉइंट करेगा, नोड बी को।
ठीक है, इसमें आपको ऐसे डिलीट करना पड़ेगा, ये नहीं आपने डिलीट कर दिया तो वो लिंक लिस्ट से बाहर हो जाएगा, उसे आपने कहीं रखना भी तो है। अगर आपको यूज़ करना है फिर से वो एलिमेंट को ऐड करना है, आप अवेल से उसे वापस ले सकते हो। ठीक है, हम इसका एल्गोरिथम देखेंगे। हमने डिलीट का del, information part, link part, start, location, ये एल ओ सी पी का मतलब क्या है, लोकेशन पॉइंटर, उस पॉइंटर को पॉइंट करेगा अवेल। एल ओ सी पी क्या क्या है, location of the node which proceed, मतलब उस एलिमेंट को जो आपने नोड प्रोसीड आगे चलानी है उस लोकेशन को पॉइंट आउट करेगा। जब आपकी एल ओ सी पी नल नहीं होगी तो आपका क्या होगा, स्टार्ट जो है वो पहले लिंक स्टार्ट पर जाएगा, उसके बाद आप जो एल ओ सी पी लिंक है वो जब तक link L O C not equal to होगा वो उस पार्ट पर चलेगा। आपने, आपने किसी भी लोकेशन को, लिंक को उसे रिमूव करना है तो वो अवेल में जाएगा, अवेल की जो लोकेशन है वो आपको लिखी जाएगी और उसके बाद आप कोई भी एलिमेंट को एग्जिट कर सकते हो। आपको थोड़े, मुझे मालूम है आपको थोड़े ये एल्गोरिथम है डिफ़िकल्ट लग रहे हैं, avail, link, start, item, location, आप एक बार इसे देखना। अगर कोई एल्गोरिथम आपको मतलब नहीं समझ आया तो इसके लिए आपको फिर से मैं समझाऊंगी। ठीक है, थैंक यू क्लास।